नमस्कार प्यारे मित्रों, सुप्रभात, आप सभी को राम राम, जय श्री कृष्ण। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जो पूर्व के पेपर अपलोड किए गए हैं उन पेपर के डिटेल को देखेंगे, जिसमें तीन प्रश्न पूछे गए थे और तीनों प्रश्न में कुल पचहत्तर मार्क्स थे। पहला प्रश्न था बीस नंबर के और दूसरा प्रश्न था वो आपको तीस नंबर के और तीसरे प्रश्न जो था वो पच्चीस नंबर के, जिसमें पहले प्रश्न में आपको पांच संकेत पूछे गए थे, सिंबल पूछे गए थे जिसके नाम दिए गए थे। और दूसरा में जो प्रश्न था उस प्रश्न में एक स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के सर्किट डायग्राम पूछा गया था। और तीसरा जो प्रश्न था उस प्रश्न में आपको एक दस एम एम ऊंचाई के रखते हुए गुड मॉर्निंग इंडिया एक सेंटेंस लिखना था। तो इस प्रश्न को हम देखते हैं और आप सभी लोगों को ये समझ में आए कि इसे हम किस प्रकार से आंसर करना है। तो ये हमारा जो सब्जेक्ट है इंजीनियरिंग ड्राइंग का है और ये पेपर पे लिखा गया था ए I T T दो हज़ार बीस का। तो इस प्रकार से दो प्रश्न पेपर थे मेरे पास जो लास्ट में अपलोड किए थे, उनमें से एक और रह जाएगा इस वीडियो के बाद, तो हम सब उसका भी आंसर करेंगे। और जो नया भी डेट आया हुआ है जो एक मार्च से पेपर होगा, जो उन्नीस इक्कीस के जो बच्चे हैं उन सभी बच्चे के एग्ज़ाम कोरोना के लेकर नहीं हुआ समय से, लेकिन अब वो एक मार्च से होने की डेट दी गई है, जिसमें पहला ही सब्जेक्ट है आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग, वो सभी ट्रेडों का एक साथ एक मार्च को होगा। उसके बारे में भी थोड़ा सा और आपको प्रीवियस पेपर जो है उस ख़त्म करने के जस्ट बाद आपको हम एक एक प्रश्न लेकर आते रहेंगे, जिससे आपके उस पेपर में अच्छा से स्कोर कर पाएँ। तो चलिए हम इस प्रश्न को देखते हैं किस प्रकार से आंसर करना था, और इस वीडियो में हम पहले प्रश्न का आंसर करेंगे और फिर दूसरे वीडियो में दूसरे प्रश्न और तीसरे वीडियो में तीसरे प्रश्न, यानी part one, part two, part three करके हम आंसर देंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, जिसमें पहला प्रश्न में क्या-क्या पूछा गया था। पहले प्रश्न में पूछा गया था Auto transfomer, दूसरा था Fuse, तीसरा था DC SERIES MOTOR और चौथा था अंडरग्राउंड केबल और पांचवा था main fuse board with switch. यानी कि आपके कुल पांच संकेत पूछे गए थे, जिसमें पांचों संकेत के बारे में देखते हैं। पहला जो आपको दिखाया गया है ए नंबर में प्रश्न संख्या वन का ए, इसमें Auto transfomer, तो आप एक सर्किल बनाकर एक लाइन ऊपर से इंक्लाइन खींचते हैं और उसमें यदि ये सिंगल फेस बनाना है तो आप ऐसे लाइन खींच दो ऐसे, फिर यहाँ से स्टार्ट करके ऐसे, ये सिंगल फेस का है और ये थ्री फेस का है तो थ्री लाइनें ड्रॉ कर दो, ये ऐसे हो गया एक Auto transfomer. दूसरे टाइप से आप देखते हैं कि Auto transfomer कैसे बनाया गया होता है, तो यहाँ से आपको प्राइमरी दिखाया गया होता है, और इधर आपके कोर होते हैं और यहीं से आपको लूप निकाली गई होती है और यहाँ से ये होता है। तो इस प्रकार से ये Auto transfomer का ये भी सिंबल होता है। सेकंड में आपको पूछा गया था यहाँ पे बी नंबर में Fuse, तो ये आपको Fuse दिखाया गया है जो कि कार्ट्रिज Fuse है। और जनरल Fuse देखते हैं तो आपको क्या किया गया होता है, इस तरह से आपको दो सर्किल बनाकर दोनों को इंक्लाइन मिलाकर यहाँ से यहाँ एक लाइन खींच देती है। ये भी एक Fuse का तरीका है। तो आपको जो भी Fuse आपको समझ में आती है, याद आता है तो बना दे कि यहाँ पे नाम नहीं लिखा है कि कौन सा Fuse बनाना है। सेकंड में आपको जो पूछा गया है, आप यहाँ पे देख रहे हैं DC SERIES MOTOR, या DC SERIES MOTOR बनाया गया, यानी कि आप देख पा रहे हैं कि एक लाइन ऐसे ली गई है, यहाँ पे आपको मोटर दिखाया गया है और यहाँ पे उसके मोटर के अंदर जो वायल होगी, बाइंडिंग होगा, वो आपको फील्ड वाइंडिंग होगा। इस प्रकार से यहाँ पे आपने मोटर लिख दिया। और कौन सा, तो डीसी है तो डीसी, एसी है तो एसी, दोनों के लिए साइन बना दो। आपको डीसी पूछता है तो स्ट्रेट लाइन और एसी पूछता है तो ऐसे लगा दो, और दोनों पूछता है एसी डीसी तो दोनों को इसके अंदर लिख दो ऐसे मोटर करके ऐसे, तो ये आपका मोटर हो जाएगा। अब इसी में पूछता है कि आपको शंट भी चाहिए, तो शंट चाहिए तो इसमें क्या किया जाता है के साथ साथ इसमें आपको एक पैरेलल भी आता है, यानी कि यहाँ पे एक हम इसके पैरेलल में यहाँ पे कनेक्शन कर दें। के कनेक्शन जो बनाए गए होते हैं ये मतलब जिसमें एक मोटर होगा, मोटर आपको एसी और डीसी दोनों हो सकता है। तो यहाँ पे आप मोटर के यानी आर्मेचर के समानांतर में लगाते हो एक फील्ड वाइंडिंग, तो ये आपका शंट कहलाता है। और इसी में आप यहाँ पे लगा देते हैं वाइंडिंग, तो ये कहलाता और ऐसे बिना लगाए हुए मतलब एक आर्मेचर के क्रम में श्रेणी क्रम में लगाते हैं, तो ये सीरीज टाइप मोटर होता है।
Compound motor.
नेक्स्ट आप यहाँ पे देख रहे हैं डी नंबर जो अंडरग्राउंड केबल की बातें पूछी गई कि अंडरग्राउंड केबल कैसा होता है, उसके पार्ट्स नेम भी हम बता दिए हैं, तो आपको भी बताना होगा, इसमें ऐसा ही पूछा नहीं गया कि आपके इसके पार्ट्स नेम बताइए, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख रहे हैं अंडरग्राउंड केबल, अंडरग्राउंड केबल के पूरे पार्ट्स के नाम को हम बता देते हैं, अभी लिखा गया है इसका, देखिए क्या क्या रोल है। यहाँ पे कंडक्टर बनाया गया है, ये कंडक्टर आपके एल्युमिनियम या कपर के भी हो सकते हैं। तो जिस प्रकार के आप केबल लेना चाहते हैं, केबल ले यूज के आधार पे आपको देखना होगा। तो ये आपके एल्युमिनियम या कपर के कंडक्टर हो सकते हैं। इसके ऊपर यहाँ पे आप देख रहे हैं इंसुलेशन लगाया गया है, तो इसके ऊपर पेपर का इंसुलेशन लगाया जाता है, फिर कॉटन का इंसुलेशन लगाया जाता है, पीवीसी का इंसुलेशन लगाया गया होता है। उसके बाद आप यहाँ पर देखते हैं कि एक रबड़ की कुछ मटेरियल्स लगाए गए होते हैं जिसको बाइंडिंग करते वक्त वो सहूलियत से टेपिंग किया जा सके। उसके बाद सीथेड लगाया गया, इसके ऊपर एक कवर सीथेड की लगाई गई है। उसके बाद बाइंडिंग की गई है कर्टेन की या सिल्क की भी बाइंडिंग की गई होती है। उसके बाद देख रहे हैं आर्मिंग किया गया है, जो एक आर्म स्टील के पत्तियों को यानी एक छल्ला बनाकर उसमें इसको क्या कहते हैं, आर्मिंग किया गया होता है, जिससे इसके आवरण पे क्या है कि कोई मतलब वेटेड चीज़ गिरे या उसे दबाव ज़्यादा पड़े तो ये इसका ये वाइंडिंग ख़राब ना हो। इसके ऊपर सर्विंग लगाया गया होता है। सर्विंग जो होता है सबसे ऊपरी परत होता है, आर्मिंग के ऊपर लगाया गया होता है। ये इससे सुरक्षा प्रदान करता है जो कि तापमान और बारिश से बचाता है। तो इस प्रकार से ये सब चीज़ें का डिटेल था और ये एक क्रम में ऐसा बनाया गया होता है। तो आप इसे बनाने की प्रैक्टिस कर लेंगे। इस प्रकार से कई बार ये पूछा भी गया है, तो यहाँ से आप देख लेंगे। तो जस्ट इसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारा पाँच नंबर है इसमें क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एसी आपकी सप्लाई होगी जो कि 220 वोल्ट हो या 440 वोल्ट हो। और यहाँ से आप देख रहे हैं कि आईसीटीपी स्विच लगाया गया है, यानी आयरन क्ले ट्रिपल पोल स्विच लगाया गया है। और ये स्विच जो है मेन स्विच है, जिसको हम लोग चेंज ओवर स्विच भी बोलते हैं, ये चेंज भी करते हैं और ये कंट्रोलिंग स्विच भी बोलते हैं जिसे हम कंट्रोल करते हैं। दूसरा है कि इसके जस्ट ऐसे पास आउट होगा तो यहाँ पे Fuse लगाया गया। यहाँ पे Fuse जो लगाया गया है किटकाट Fuse लगाया गया होता है। किटकाट Fuse में हमारा जो होता है कि चीनी मिट्टी का कीट और कार्टिज बना होता है और उसमें आप देखते हैं कि ये कपर की Fuse लगाया गया होता है और वो आसानी से इसे रेटेड लोड से जैसे ही लोड आपका बढ़ता है वहाँ पे इसे मेल्ट हो जाता है। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ से, और यहाँ से टू लोड यानी कि ये लोड के लिए सप्लाई यहाँ से आउट हो जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया था जो आपका क्या है main fuse board with switch, तो ये इसका डायग्राम यहाँ तक हुआ। और इसमें कलर कोड किया जाता है, जो सप्लाई होती है उसे आर वाई बी, यानी कि इसमें आप देख पा रहे हैं कि रेड है, येलो है और ब्लू है। इसके साथ में एक न्यूट्रल भी जाते हैं। तो ये स्विच से ना कंट्रोल करे बाईपास भी जाता है और कंट्रोल करके भी जाता है। तो मेनली आपको देखने को मिलता है कि जो सप्लाई आर वाई बी है वो कंट्रोल करके स्विच से Fuse के साथ जाता है। तो फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि आपके स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के डिटेल के साथ मिलेंगे। तो आप सभी को इस वीडियो में बहुत-बहुत धन्यवाद।